नमस्कार! उनकी कलम मेरी अवाज में आप सभी का स्वागत है बड़ो को प्रेणाम और छोटो को बहुत सा प्याद चलिए सुनते हैं कहानी नियूर जिसे लिखा है मुझी प्रेम चल जी ने मौसम का मिजास बदला हुआ था बरसात के दिन थे आकाश में बादल इधर उधर भाग रहे थे आपस में गले मिल रहे थे कभी चाया तो कभी चमकती धूप हो रही थे ऐसा लग रहा था मानो सूरज और बादलों में लडाई हो रही हो वहीं गाउं के बाहर कई मजदूर एक खेत में मेर बाद रहे थे सभी पसीने में तर फावडे से मिट्टी खोद कर मेर पर रख रहे थे वहां मौजूद पानी के कारण मिट्टी नरम हो गई थी तभी गोबर ने अपनी कानी आँख मटका कर कहा अब तो हाथ नहीं चल रहा है भाई भोजन कर ले नेउर ने हस कर कहा मैं तुम से पहले काम पर आया था पहले या मेर बांद लो फिर भोजन करना इतने में गोबर ने कहा नेउर दादा तुमने अपनी जवानी में जितना खी खाया था ना हमें अब उतना पानी भी नहीं मिलता नेउर छोटे कटका सावला गठीला और फुर्तीला आदमी था उम्र पचास के उपर थी लेकिन नौ जवान उसके बराबर मेहनत करने में खार मान जाते थे अभी दो-तिन साल पहले ही उसने कुस्ती लगना चोड़ा था गोबर तो ऐसी महेरिया साथ एक दिन न रहें निउर जवानी तो उसके साथ कटी है अब बुढ़ापे में उससे कोई काम नहीं होता तो भला क्या करें गोबर तुमने उससे सिर चड़ा रखा है वरना काम क्यों नहीं करेगी दिन भर मजे से खाट पर बैठी चिलम पीती रहती है और गाउं भर से लड़ती है तुम जरूर बुढ़े हो गए हो लेकिन वो अब भी जवान ही है उसी वक्त दीना बुला जवान औरत क्या उसकी बराबरी करेगी आज भी सिंदूर, बिंदी, काजल और महंदी में उसका मन बसता है रंगीन, धोती और गहनों के बिना हमने तो कभी उसे देखा नहीं तुम सीधे हो, इसलिए निभा रहे हो नहीं तो गली-गली ठोकरे खाती गोवर, मुझे तो उसके दिखावे पर गुस्सा आता है काम कुछ ना करेगी, लेकिन पहनने खाने को अच्छा ही चाहिए निवर, तुम नहीं जानते बेटा जब वा आई थी, तब मेरा हाल ऐसा ना था वा रानी की तरह रहती थी वक्त बदल गया है, लेकिन मन तो अब भी वही है न जरासा चुले के पास बैट जाए, तो आखें लाल हो जाती है मुझे तो यह हाल नहीं देखा जाता है यहां से जाकर पानी लाऊंगा, और रोटी बनाऊंगा तब जाकर खाएगी, तुम्हारी तरह अकेला रहता तो तमाकू की चार फूंक मारकर और एक लोटा पानी पीकर सो जाता जब से बिटिया मरी है, तब से वह और सुस्त हो गई है उसके मन को काफी धक्का लगा है मा की ममता तुम नहीं समझोगे बेटा पहले तो डांट डपड देता था, अब किस मूँ से बोलू दीना, कल तुम पेड़ पर कहे चड़े थे नियूर, बकरी के लिए पत्ती तोड रहा था बिटिया को दूद पिलाने के लिए बकरी ली थी अब वह भी पूर ही हो गई है लेकिन थोड़ा दूद दे देती है उसका दूद और रोटी ही मेरी महेरिया का आधार है शाम होते ही नियूर घर पहुँचा उसने लोटा उठाया और नहाने की तयारी करने लगा तभी इस्त्री ने खाट पर लेटे लेटे कहा इतने देर क्यों कर दी काम के पीछे प्राण मत दे दो जब पगार सबको बराबर मिलती है तो अकेले तुम क्यों जान देते हो नियूर का मन प्रेम से भर गया उसने सोचा मेरी इस्त्री के दिल में मेरे प्रति कितना प्रेम है उसे मेरे मरने जीने की चिंता है नियूर बोला तू जरूर पिछले जन में देवी रही होगी बुढिया बोली रहने दो चापलू सी बंद करो हमारे आगे कौन है जिसके लिए इतना हाय हाय करें नेउर नहा कर लोटा और रोटियां बनाने लगा चूले से आलू निकाल कर उनका भरता बनाया और दोनों साथ खाने लगे बुढिया बोली मेरे होने से तुम्हे कोई सुख नहीं मिला न केवल पड़े-पड़े खाती हूँ और तुम्हे तंग करती हूँ इससे अच्छा तो भवान मुझे उठा लेता नेउर उसकी बात काटते हुए पीच में बोला यम्राज आएंगे तो उनसे कहूँगा कि पहले मुझे ले चलो भला इस सुनसान जोपड़ी में अकेले कौन रहेगा बुढिया बोली तुम ना होते तो मेरा क्या हाल होता या सोचते ही मेरी आखों के सामने अंधेरा चा जाता है जरूर मैंने कोई पुन्य किया होगा तभी तुम मिले वरना किसी और के साथ मैं रहना पाती जैसे शिकारी काटे में चारा लगा कर मचली को फसाता है वैसे ही आलसी और लोभी बुढिया जीब पर रस रखकर नेउर को अपने इशारों पर नचाती थी उन दोनों में से पहले कौन मरेगा इस विशे पर आज उनकी कोई नई बात चीत ना थी पहले भी हजारों बार इस विशे पर चर्चा हुई नेउर ने मन ही मन या मान लिया था कि पहले वही जाएगा वह मैनत इसलिए करता था ताकि उसके पीछे बुढ़िया को किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़े वह आराम से खा सके जो काम कोई नहीं कर सकता था वह नेउर करता था कि चार पैसे जमा हो जाए बुढ़िया के बगैर वह अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकता था लेकिन आज की बात ने नेउर को सूच में डाल दिया गाउं भर में नेउर को काम की कमी न थी लेकिन मजदूरी कुछ न मिलती थी एक दिन एक बाबा जी खूमते फिरते गाउं में आप पहुचे उन्होंने नेउर के घर के सामने ही डेरा डाल दिया बाबा जी की सेवा के लिए गाउं भर के लोग जमा हो गए किसी ने लकड़ी दी, किसी ने कंबल का इंतिजाम किया तो कोई आटादाल ले आया नियूर को समझ नहीं आया कि वह क्या करे तो उसने भोजन बनाने का जिम्मा ले लिया बाबा जी भूत भविश्य वताते थे दूर दूर तक लोब उन्हें च्छू नहीं सकता था दो-तीन दिनों में ही बाबा जी की चर्चा आसपास के गाउं में होने लगी नियूर बाबा जी का सबसे बड़ा भग था उसने सोचा कि बस बाबा जी की कृपा बरस जाए तो सभी दुपतर्द दूर हो जाएंगे बाबा बोले बच्चा इस संसार की माया में क्यों फसे हो नेवर ने सिर जुका कर कहा महराज अज्यानी हो क्या करो इस्त्री है उसे कैसे छोड़ दू बाबा बोले तुझे लगता है कि तू इस्त्री का पालन करता है नेवर बोला तो और कौन सहारा है उसका बाबा जी ने कहा इश्वर ने संसार की रचना की है वो सब का पालन कर रहा है और तू कहता है कि तू बुढ़िया का पालन कर रहा है इतना अभिमान कैसे कर सकता है तू नियोर को ग्यान बोध हुआ उसने हाथ जोड लिया और बोला अग्यानी हूँ महराज आखों से आसो गिरने लगे इससे ज़्यादा वह कुछ ना कह सका बाबा बोले इश्वर का चमतकार ऐसा है कि वो चाहे तो तुझे लगपती कर दे और छण भर में शारी परिशानिया खत्म कर दे मैं मात्रोस का एक भक्त हूँ मुझे में इतनी शक्ती नहीं है कि तुझे पारस बना दू तू सच्चा, इमानदार और साफ दिल का इंसान है मुझे तुझ पर दया आती है तेरे पास कुछ चांदी हो तो बता मैं तुझे अमीर बना दू नियूर का मन खुशी से खिल गया नियूर बोला मेरे पास चंद पैसे हैं और मेरी घरवाली के पास चांदी की कुछ तूटे-पूटे गहने होंगे मैं ले आऊंगा बाबा बोले जितनी चांदी मिल सके कल रात तक ले आ मैं तेरे सामने चांदी को हांडी में रखूँगा प्रातह काल हांडी आकर निकाल लेना नियूर की चहरे पर खुशी दौड गई इतने में बाबा बोले लेकिन ध्यान रहे इन असरफियों को जुआ खेलने शराब पीने या बुरे काम में खर्च मत करना वरना कोड़ी हो जाएगा एक और बात किसी से इस बात की चर्चा मत करना नियूर वहां से चला आया खुशी के मारे रात भर उसे नीद नहीं आई सुबह होते ही वह दो चार आदमियों के पास उधार मांगने पहुचा लोग उसका भरोसा करते थे इसलिए पैसे दे दिये नियूर ने किसी तरह पचास रुपे जोड लिये पच्चीस रुपे उसके पास पहले से थे लेकिन असल दिकत बुढ़िया से चांदी के गहने निकलवाने की थी उसे समझ नहीं आ रहा था कि वह क्या बहाना बनाए नियूर को एक तरकीब सुझी वह बुढ़िया से बोला तेरे गहने बहुत मैले हो गए हैं ला मुझे दे रात भर मैं खटाई की हांडी में डालकर इन्हें साफ कर दूँगा बुढ़िया ने गहने दे दिये देर राज जब वह सो गई तो नियूर गहने लेकर बाबा जी के पास पहुँचा बाबा ने मंत्र पढ़ा और हांडी में गहनों को रखकर नियूर को आसे बाद देकर विदा किया नियूर घर तो लोट आया लेकिन उसकी नीन गायब थी वह करवटे बदलता रहा सुबह तक का इंतजार किये बगैर वह अंधेरे में ही बाबा जी के पास पहुँचा वहां पहुँचते ही उसके पैरों तले जमीन खिसक गई बाबा जी वहां नहीं थे नियूर की छाती धक धक करने लगी वह इधार उधार बाबा को खोजने लगा हाट तलाब सब जगां देखाया लेकिन बाबा कहीं नहीं मिले पूरे गाउं में बात फैल गई सब तरह तरंकी बाते करने लगे लोगों को लगा कि बाबा जी नियूर को बड़ा पसंद करते थे उसे जरूर बता कर गए होंगे नियूर की तलाश करते हुए सबी गाउं वाले उसकी जोपड़ी के पास पहुँचे बुढिया बाहर आई तभी एक ने कहा नियूर ने मुझसे पैसे उधार लिये थे कहां था शाम को लोटा दूँगा बगल में खड़े दूसरे आदमी ने भी यही बात कही इतने में बुढिया रोने लगी और बोली बीते रोज उसने मेरे सारे गहने मागे थे अब पता नहीं कहां चला गया बुढिया नियूर को गालिया देने लगी अब लोग पूरी कहानी समझ गए वो जान गए कि बाबा नियूर को ठक कर फरार हो गया है बिचारा नियूर सीधा आदमी बाबा के झासे में फस गया अब लाच के मारे सामने नहीं आ रहा है किसी तरह तीन महीने बीते जहांसी जिले में धसान नदी के किनारे एक छोटा गाओं था काशिपुर वहां नदी के किनारे एक पहाड़ी टीला था एक साधू कई दिनों से वहां तेरा जमाए बैठा था नाटा कद, सावला रंग और गठीले शरीर का आदमी था या नियूर था जो साधू के बेश में अब दुनिया को धोखा दे रहा था या वही नियूर था जो कभी महनिती और इमानदार हुआ करता था गाओं से दूर नई जगा आने के बाद भी उसे अपना गाओं, घर और बुढ़िया बहुत याद आते थे वह हर रोज बस यही सोचता था कि कब वह अपने गाओं वापस लोटेगा और खोशी से जीवन बिताएगा धोंगी बाबा को याद कर उसका मन दुखी भी होता था उसका हाल ऐसा था कि अगर अभी वह बाबा को पा जाए तो उसे कच्चा ही खा जाए खेर यहाँ बाबा बनकर नियूर किसी तरह गुजर बसर कर रहा था उसके भक्तों में एक सुन्दर स्त्री शामिल थी जिसकी शादी सुजा जिंदिकी कुछ ठीक नहीं थी एक दिन पारिवारी कलह के बाद वह रूट कर माय के आ गई तब से उसका पती उसे लेने नहीं आया था वह इस्त्री किसी तरह अपने पती को वश में करना चाहती थी एक रोज उसने बाबा जी को अपनी समस्या बताई नियूर को जिस शिकार की आस थी वह उसे मिलता दिखाई पड़ रहा था वह गंभीर आवाज में बोला बेटी मैं हूँ ना मुझ पर भरोसा रख भगवान ने चाहा तो सब अच्छा होगा इस्त्री बोली मेरे भगवान तो आप हे हो आप जो बोलेंगे वही करूंगी नियूर मन ही मन खुश हो रहा था नियूर ने कहा तेरा काम हो जाएगा लेकिन इसके लिए तुझे बड़ा अनुष्ठान करना पड़ेगा जिसमें हजारों का खर जाएगा उस पर भी तेरा काम सफल होगा या नहीं या मैं नहीं बता सकता क्योंकि सब भगवान के हाथ में है इस्त्री किसी तरह अपने पत्ती को वश में करना चाहती थी इसलिए वह पाबाजी की चरनों में गिर गई और सोने के गहनों की पोटली उनके सामने रग दी महीनों से जिस समय का इंतजार ने उर्ग कर रहा था वह आ चुका था लेकिन उसके हाथ पाओ काप रहे थे उसके अंदर अजीब सी उल्जन हो रही थी वह चाह कर भी इस्त्री के साथ ठग नहीं कर पा रहा था उसके संसकार उसे इस काम को करने से रोक रहे थे अंत में नेउर्ण ने रोते हुए कहा बेटी या पोटली ले जाओ अलाब देख उसने स्नान किया तिलक भभूत से उसे घ्रणा हो रही थी तक क्रीबन आठ दिन के लंबे सफर के बाद वह गाओं पहुचा उसे ऐसा लगा मानुवा बेडियों से आजाद हुआ हो और कोई बड़ी जीत हासिल की हो उसके पहुचने की खबर पूरे गाओं में आग की तरह फैल गई कुछ लड़कों ने उसका स्वागत किया और बताया की दादी तो मर गई या सुनते ही नेउर का संसार उजड़ गया वह कुछ न बोल सका आखें भर आई वह दोड़ा दोड़ा जोपड़ी में पहुचा किमार खुला था पुड़िया की चारपाई जस्त की तस थी चेलम और नारियल भीजियों का त्यों धरे हुए थे इतने में पूरा गाओं वहाँ आप पहुचा सवालों की जड़ी लग गई किसी ने कहा तुम कहां थे नेउर दादा तुमारे जाने के तीन रोज बाद ही दादी चल बसी दिन रात तुम्हें कोस्ती और गालिया देती थी तुम इतने दिन कहां रहे नेउर के पास कोई जवाब ना था वह कुछ न बोल सका बिलकुल मौन हो गया मनु जिन्दा लाश उस दिन के बाद से किसी ने नेउर को हसते बोलते नहीं देखा वो ना किसी से कुछ कहता और ना कुछ मांगता गाउं के बाहर सड़क के किनारे वो बैट जाता है जो राहगीर दे जाते उसी से अपना गुजारा करता गाउं में प्लेक फैल गया सब गाउं छोड़कर भागने लगे पर नेउर को किसी चीज की परवाह ना थी वा जोपड़ी के बाहर निर्जीव और अचे पड़ा था इस कहानी से हमें क्या सीख मिली इमानदारी और संसकार सबसे बड़े हैं और इनसान को धन का लोग नहीं करना चाहिए और शहे कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो मुझे प्रोथसाहित करने के लिए एक लाइक करें नीचे कमेंट करके बताएं कि आपको कहानी कैसी लग रही है और हाँ अगर आप इसी तरह की मनुरंजत कहानिया सुनना चाहते हैं और इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले फिल मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ तब तब के लिए आप सभी का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद